जितने भी लोग ग्रेजुएट्स है उन सभी लोगों के लिए professional assistant के तौर पे vacancy आ चुकी है CPEPA के अंदर Center with Potential for the Excellence in the Particular Area जो University of Calcutta के अंदर बहुत अच्छा एक अपना program चलाया जाता है जिसमें आपको professional assistant के तौर पे काम करने का मौका मिलेगा इस वीडियो को पूरी details जानने के लिए इस vacancy की पूरी details जानने के लिए आपको वीडियो शुरू से लेगान तक जरूर देखना पड़ेगा मेरा नाम है आयूश आप देखरें smart and legal guidance बहुत सरे लोग जुडीचरी की त्यारी करना चाहते हैं जहाँ पर आपको unlimited access मेलेगा online आपकी classes चलेंगी जहाँ पर आप live recorded दोनो classes देख सकते हो आपके जो syllabus से timely based पर पूरा cover होगा regular doubt clean sessions हुआ करेंगे live test series होती है study material आपको PDF format में दिया जाएगा answer writing जो आपको means की answer writing होती है उसकी भी आपकी proper training चलेगी आपकी free classes भी चलती है आपको अगर reference देखना है कि course खरीदने से पहले मैं कुछ educators की free classes देख सकूँ तो आप वो भी देख सकते हो आपको unacademy app download करना है search goal में judiciary PCSJ को search करना है वहाँ पर आप search में मेरा नाम I use gen search कर सकते हो आप कोई भी class देख सकते हो IPC Constitution की मेरी कोई भी class देख सकते हो एक code apply करके SLG10 का साहती में judiciary आप सभी लोगों के लिए free of cost judiciary scholarship test का नाम से एक program लेकर आया है unacademy judiciary scholarship test जो 18 जुलाई 2021 11 बजे होगा सभी लोग इसमें apply कर सकते हैं आपको बहुत सारे exciting prizes मिलेंगे बहुत सारे electronics items आप जीर सकते हो आपको rank लानी पड़ेगी free of cost चलेगा आपको test के बारे में अपना enrollment जरूर कराईएगा link आपको description box में मिल जाएगा साथी में अगर आप 12 मेने का course लेते हो तो 1 मेने का आपको free मिलेगा 18 मेने का आप course खरीते हो तो 2 मेने free, 24 मेने का आप course खरीते हो तो 3 मेने free, offer 8th of July तक है 8th of July के बाद prices बढ़ जाएंगे तो आप अपना plan अभी की अभी book कर लेना Unacademy के अंदर 7th of July से अनिल खना सर और उनकी टीम के साथ जुडिश्री का एक fresh batch चालू हो रहा है जो अपने आप में बहुत बढ़िया batch है बहुत सारे लोग already enrolled है जो अपनी जुडिशी के त्यारी कर रहे है इसी वज़े से Unacademy ने 7th of July से नया plan चालू करने का सोचा है आपको screen पे prices show हो रहे है current prices आपकी screen पे है आपको 8th of July के बाद जो prices बढ़ जाएंगे आपको वो भी show हो रहे है आपको वी plan चूज कर सकते हो आपको code लगाना है SLG10 का 10% discount के लिए साथी में test series भी चलती है free of cost आप वो भी join कर सकते हो आपको code यूज करना है SLG10 का साथी में 1 month, 3 month, 6 month, 12 month 18 month, 24 months के plan आपके screen पे show रहे है आपको पूरा amount pay करने की जूरत नहीं है 10% का आपको discount 100% मिलेगा SLG10 का code apply करने के बाद अगर आप apply करना चाते हो subscription लेना चाते हो तो आपको link description box में मिल जाएग सबसे पहली बात आती है CPEPA यानि कि Center with Potential for Excellence in the Particular Area जो University of Calcutta की तरफ से एक बहुत बड़ा program अपना चलाए जाता है Research work के तौर पे आपको एक research scholar के अंदर पूरे के पूरी research projects को lead करना पड़ेगा, involve होना पड़ेगा सारे के सारे tasks आपको complete करने पड़ेगे एक आपकी ये job होगी इसलिए आपको जह हायर करा जार है professional assistant के दौर पे University of Calcutta की तरफ से और CPEPA के project के अंदर अब इसके अंदर समसे पहले बात आती है eligibility की, eligibility में आपके बस अगर LLB की degree है आप eligible हो, आप apply कर सकते हो अगर आपके बस LLM की degree है आप eligible हो और apply कर सकते हो यहाँ पर सारे के सारे fresh law graduates apply कर सकते हैं, किसी भी तरीके का यहाँ पर experience नहीं मांगा गया है लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी line लिखी होती है कि अगर आपके पास academic institutions के अंदर जो काम होता है office work का, उसके थोड़ा बहुत भी आपके पास knowledge है, समझ है तो एक advantage आपके लिए आजाता है वैसा और को issue नहीं आता है अब दूसी बात इसके अंदर आती है कि हम apply कैसे करें apply करने के लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि आपके screen के नीचे email शो हो रहा होगा आपको अपनी application सारी के सारी इस email पर भेजनी पड़ेगी दूसी बात यहाँ पर आपके screen के अपर address भी show हो रहा होगा आपको offline तरीके से भी इस address पर by post, by courier, by hand अपनी application send करनी पड़ेगी जैसे कि अगर मैं application में भेज हूँ तो आपको क्या भेज होगे सबसे बेल वियाद आप 10th class, 12th class अपनी graduation की mark sheets अपनी LLB की mark sheets की सारी की सारी photocopies आपको करवानी पड़ेगी फिर उसके बाद आपको envelope में attach करनी पड़ेगी साथी में आपको एक ID proof भी अपना attach करना पड़ेगा cross mark करके दूसरी बाद आपको अपनी passport size photo भी attach करनी पड़ेगी यह सारी की सारी आप attach करके सारे की सारे documents को एक PDF form बनाना PDF form बनाने के बाद आप सारे की सारे documents को mail कर देगा यह mail ID आपको show हो रही होगी screen के अपर दूसरी बात offline तरीके से भी आपको भीजनी पड़ेगी application तो आपको address जो है screen के पर show हो रहा होगा envelope बनाकर आपको वह send करना पड़ेगा अब इसके अदर बात आती है कि आपको offline भीजनी है या online भीजनी है यह बहुत सारे लोगों के doubt आता है यहां पर और बड़ नहीं लिखा है तो आपको online भी बेजनी पड़ेगी और offline भी बेजनी पड़ेगी तो इसमें आपका doubt already clear हो जाता है तीसरी बात इसके अंदर आती है कि इसमें salary कितनी दी जाएगी salary यहां पर 12,000 रुपे पर महीना आपको pay करा जाएगा क्योंकि एक यह research scholar के तौर पर job है धीरे धीरे जैसे जैसे आपका काम बढ़ता रहेगा अच्छा होता रहेगा वैसी आपके salary भी increase होती रहेगी चौती बात इसके अंदर आती है कि मैं अगर professional assistant के तौर पर यहां पर काम करता हूँ University of Calcutta के अंदर तो मेरे assumption यह है कि यहां पर आपको work from whom ही अभी काम करने को दिया जाएगा क्योंकि as per the current situation जो कोवीड के भी चल रहे हैं पूरे देश वर में आपको भी बता है और third wave आने के भी पूरे पूरे chances है तो आपको मेरे मताबिक assumption मेरी है कि आपको online काम करने को मौकर में लगा तो यहां पर interviews भी आपका online चलेगा 15th July 2021 को आपका interview online चलेगा आपको अपनी application 12 July 2021 से पहले पहले या 12 July 2021 तक अपनी application आपको mail कर देनी है by post तक उनके हाथ में 12 July से पहले पहले आपकी application के हाथ में आजाती है अब इसका selection process कैसे होगा इसका selection process बिल्कुर simple है सबसे पहली बात आपकी जो application भीजी गई है वो shortlist करी जाएगी दूसरी बात इसके अंदर shortlist करने के बाद आपको mail आएगा सिर्फ और सिर्फ मेल आएगा अगर आपके बस mail आया है तो आपको मान लो कि आप interview के लिए select हो चके हो 15 July 2021 को आपका interview होना पका है पूरा interview का आपका link भेजा जाएगा भली कोई भी social media जितने भी है जहाँ पर video conferencing के थुरू आपका interview होगा online तरीके से आपको link mail के थुरू ही provide कराया जाएगा जैसी आपका shortlisting होती है फिर interview हो जाएगा फिर automatically हम पर posting हो जाएगी तो यह simple सा process होता है selection का 12,000 रुपे पर month जितने भी fresh log graduates है सभी लोग apply कर सकते हैं बहुत अच्छी opportunity है मैं आपको recommend जरू करूँगा कि अगर आपके पास अभी कोई opportunity आपको दिख नहीं रही है कि मैं कहां पे क्या apply करूँ तो यह opportunity अपके लिए best है तो ऐसी वीडियो आप latest updates देखना चाते हैं सभी log graduates के लिए सभी log students के लिए सभ प्रू बताएगा thank you दने बात